जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। दोस्तों, BSEB की तरफ से सक्षमता परीक्षा वन लिया गया, इसका रिजल्ट दे दिया गया। एक लाख सतासी हजार लोगों का रिजल्ट दिया गया है। अब यहाँ पर बीपीएससी BSEB के जरिए जो सक्षमता परीक्षा टू होने वाला है, यानी दूसरे चरण होने वाली है, उसके लिए आपसे फॉर्म भी भरवाया जा चुका है। तो परीक्षा कब होगी, उसका परीक्षा का तिथि कब घोषित किया जाएगा और ADMIT CARD हमें कब तक मिलेगा, इसका एक ऑफिशियल जानकारी दिया गया है। ये नोटिफिकेशन मैं आपको यहाँ से दिखला रहा हूँ, लेकिन प्रथम चरण की COUNCELLING की भी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को ज़रा अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और शेयर भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए सीधे लिए चलते हैं आपको इसकी Official Website पे। देखिए, इसका Official Website पे आके आप लोग अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जिन लोगों ने अभी तक अपना रिजल्ट चेक नहीं किया, एक लाख सतासी हज़ार से ज़्यादा यहाँ शिक्षकगण जो है इस परीक्षा को पास कर गए हैं। अब यहाँ पर देखिए, इन जो शिक्षक पास किए हैं वो सब, सब कब से मांग कर रहे हैं कि उनकी जो है पोस्टिंग की जाए, उनका जिला जो भी अलॉट है वो जिला अलॉट किया गया उनके रिजल्ट पे वो इनको दिया जाए, और प्राथमिकता भी मांगी जा रही है कि होम डिस्ट्रिक्ट दिया जाए। बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं अभी इन सभी चीज़ों को लेकर, तो उन सभी के ऊपर भी हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन जो इम्पोर्टेंट अपडेट है आज का, उसको हम लोग आप लोगों तक साझा करना जा रहे हैं कि देखिए, श्री आनंद किशोर जो कि BSEB के अध्यक्ष पर्सन है, इन्होंने BSEB यानी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा स्थानीय निकाय के शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा द्वितीय के आयोजन के हेतु तिथि यहाँ पर घोषित की है। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पर जो है बोला गया है कि 26 जून से 28 जून के बीच में आपका यह परीक्षा होगा। ध्यान से सुन लीजिएगा, BSEB SAKSHAMTA PRIKSHA 2 यानी कि जो दूसरा चरण है उसका एग्जाम डेट है 26 से 28 जून। अब इसका जो है एग्जाम सीबीटी के माध्यम से होगा, जिसके लिए ADMIT CARD शीघ्र ही जारी किया जाएगा। तो ठीक एक हफ्ता पहले, यानी कि हो सकता है कि 16 जून तक भी, एक हफ्ता के 10 दिन पहले भी आपका जो है ये अपडेट आ सकता है। मतलब कल से आप लोगों का नोट, नोटिफाई हो जाएगा कि आप लोग अपना ADMIT CARD Download कर सकते हैं, या हो सकता है कि 20 जून के आसपास जो है आप लोग का ये ADMIT CARD फाइनली दे दिया जाएगा, है ना, उससे ज़्यादा लेट आपका नहीं किया जाएगा। तो ADMIT CARD कब आएगा? 20 जून को, और 16 जून तक संभावित है, बताया जा रहा है कि 16 जून को भी लिंक दे दिया जाएगा ADMIT CARD Download करने का। ये चीज़ें हैं यहाँ पर। अब दोस्तों यहाँ पे अपडेट आ रही है कि दोस्तों जो BSEB का सक्षमता परीक्षा वन दिए हैं उन सभी चीज़ों को लेकर, तो देखिए सक्षमता परीक्षा को लेकर जल्द ही बड़े फैसले लिए जाने वाले। खासकर अगर हम बात करें COUNCELLING को लेकर, तो उनकी पोस्टिंग का मंथन चल रहा है, है ना। और 20 जून भी वहाँ पर एक डेट निर्धारित किया जा रहा है, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। 20 जून तक शिक्षा विभाग जो है बड़े, यहाँ पे निर्णय ले सकती है इसकी COUNCELLING को लेकर, जो कि प्रथम चरण का ये परीक्षा का रिजल्ट आया हुआ है।
फाइनल जो आपका फैसला आएगा उसको जानने के बाद ही यहाँ पे COUNCELLING की तारीख भी यहाँ पे दी जाएगी। अब COUNCELLING कब से होगा और उससे क्या उससे क्या, उससे पहले क्या चीज़ें आपको यहाँ पे बताई जा रही है कि देखिए, एक तो आपका जो शिक्षा मंत्री हैं यहाँ पे, उनसे न्यूज़ एटीन के माध्यम से जो चर्चा हुई थी उसमें आप लोगों ने भी देखा होगा कि उन्होंने कहा था कि हम लोग रेंडमाइजेशन करेंगे, यानी कि जितना रिजल्ट आया है उन लोगों का रेंडमाइजेशन के तौर पे उनका जिला अलॉट किया जाएगा। वैसे तो आपका रिजल्ट के ऊपर ही आपका जिला चॉइस बताया गया है, जो चॉइस आपने दिया है, शिक्षकों के द्वारा जो चॉइस पोस्टिंग भी डाला गया है उस पर भी मंथन चल रहा है और रेंडमाइजेशन के जरिए भी आपकी पोस्टिंग की जाएगी। अब यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान में रखिएगा कि 80 टू नाइन, 80 टू 20 ये रेशियो रहेगा। ये किस चीज़ का रेशियो रहेगा कि 20% ऐसे शिक्षकों का पोस्टिंग जो है उनके अनुसार जरूर किया जाएगा और इसमें होगा बहुत बड़ा यहाँ पर घपला, और घपला यानी घोटाला की मैं बात कर रहा हूँ। कारण क्या है कि नंबर नहीं रहने के बावजूद भी इनको होम डिस्ट्रिक्ट मिलेगा। जी हाँ, अगर ये सब कुछ रहा कंट्रोल में BSEB के तो, नहीं तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, अगर ये जो सॉफ्टवेयर की बातें कर रहे हैं यहाँ पे लोग कि रेंडमाइजेशन होगा और उसके जरिए ही आपका पोस्टिंग होगा, तो ये सारी चीज़ें उसमें इनबिल्ट रहेगी पहले से सॉफ्टवेयर में कि जिसका जितना मार्क्स आया उसके आधार पे उसको वहाँ पे होम डिस्ट्रिक्ट मिले। ये चीज़ें हो गई यहाँ पे। अब पहले से ये तय है कि यहाँ पे कई नीति और नियम बदले जा रहे हैं, बार बार आपको अपडेट लगातार मैं दे ही रहा हूँ। अब एक अपडेट और सुनने में आ रहा है कि कुछ प्राइवेट एजेंसीज की जो अपडेट आए हुए थे कि कुछ प्राइवेट एजेंसीज को ये सारे जो है ज्वाइनिंग करने के जो अपडेट हैं वो दिए जाएंगे कि इनकी ज्वाइनिंग करवाई जाए, उसको हटाकर अब एक सरकारी एजेंसी का भी यहाँ पे नाम आ रहा है। ऐसे यहाँ पे अभी उसको जिम्मा मिल सकता है, सरकारी एजेंसी कोई भी हो सकती है, है ना, ये सामान्य प्रशासन विभाग भी इसको कर सकता है। तो ये चीज़ें हैं अभी, बट अभी इसका बारे में खुलासा नहीं किया गया। अच्छा, पोस्टिंग में जो है पारदर्शिता लाने के लिए ही कई बदलाव किए जा रहे हैं। मैंने आपको बताया ना कि 80 टू 20 का रेशियो अगर रहा तो यहाँ पर जो है पोस्टिंग में भी धांधली हो सकते हैं। खैर, जिलों को भी यहाँ पर दी जा सकती है बड़ी जिम्मेवारी, यानी कि जो एनआईसी का वेबसाइट है, जैसे कि आप लोग अपने जैसे जिस ज़िले के हैं उस ज़िले के एनआईसी का वेबसाइट होता है, तो इस ज़िले के एनआईसी वेबसाइट पे भी आपको ये सब कुछ देखने को मिल सकता है। तो यानी कि ज़िला में भी आपको ये जो भी शिक्षा पदाधिकारी हैं उनको ये जिम्मेवारी दी सकती है कि जिम्मेवारी जो है सक्षमता परीक्षा 2 के बाद यह विभाग COUNCELLING कराने को तैयार है या नहीं। तो COUNCELLING के पहले आपका सक्षमता परीक्षा 2 हो जाएगा, ये भी ध्यान रखिएगा। और जून माह में शिक्षा विभाग की COUNCELLING की तैयारी नहीं है फिलहाल, तो ये ध्यान रखिएगा, है ना। जून में तो पॉसिबिलिटी नहीं लग रही है, but first week of July अगर कहें हम, है ना, जुलाई के फर्स्ट वीक में या सेकेंड वीक तक जो है आपका जो है सभी का एक साथ इसका भी रिजल्ट दे दिया जाएगा, सक्षमता परीक्षा 2 का भी, और उसके साथ ये जो है COUNCELLING दोनों की साथ में कराई जा सकती है। ये संभावनाएं बताई जा रही हैं और ये कई दिनों से यही संभावनाएं आ रही हैं।
अलग अलग जिलों के विभागों में जो रिक्तियाँ हैं वो भी लेना है। जैसे कि मान लीजिए कि जो शिक्षक यहाँ पे पहले से कार्यरत हैं उनका ट्रांसफ़र कहीं और हो गया तो उसका पोस्ट तो खाली हो गया, तो वो रिक्तियाँ भी निकाली जाएंगी। तो अलग अलग जिलों से विभाग को रिक्तियों का प्राप्त भी करना है, उसकी सूची तैयार करनी है। और मैंने आपको एक वीडियो भी बना के दिखाया था, जिस वीडियो में ये चीज़ें बताई गई थी कि सभी जिलों से जो है रिक्तियों की अपडेट मांगे जा रहे हैं और अलग अलग जिलों से जब रिक्तियाँ आएंगी तो वो टी आर ई फोर में जोड़ी जाएंगी। तो जुलाई में COUNCELLING को लेकर यहाँ पर और पोस्टिंग को लेकर जो है फ़िलहाल अभी कोई डेट तो फ़िलहाल नहीं है, बट ये संभावित बताया जा रहा है। जो नए ए सी एस आए हैं सिद्धार्थ जी, उन्होंने समीक्षा के दौरान ये कई बिंदुओं पर जो है खामियां दिखी दिखी हैं उनको, तो उसको सुधार करने की चर्चा कर। बट ये ध्यान रखिएगा जुलाई फर्स्ट या सेकेंड वीक तक जो है ये संभावित तिथि आ जाएगी जिनकी COUNCELLING कराई जाएगी। तो ये डेट्स अभी फाइनल नहीं है COUNCELLING को लेकर, लेकिन एग्ज़ाम को लेकर यहाँ पर सक्षमता परीक्षा टू को लेकर यहाँ पे जो है डेट फाइनल कर दिया गया है 26 से लेकर 28 जून तक। ये अपडेट जानकारी हमें मिल पाई है जो कि हमने अब तक साझा किया है। और आप लोग अपना रिजल्ट भी अभी देख सकते हैं, यहाँ पे अपडेट किया गया है। तो यहाँ से क्लिक कीजिएगा जैसे ही तो आप अपने इस पेज पे आ जाएंगे और यहाँ से एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के अपना और ये कैप्चर डाल के जो है देख सकते हैं अपने रिजल्ट को भी जो सक्षमता परीक्षा वन दिए हुए हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए अपडेट के साथ। जय हिंद।